नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CGPSC VYAPAM में। जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया जल्दी से जाएं और सब्सक्राइब करें तथा बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि CGPSC और VYAPAM की लेटेस्ट अपडेट आपको इस माध्यम से मिल सके। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर बात करने वाले, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। आज जिन्होंने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम में जाके CGPSC VYAPAM HUB search करें और वहाँ ज्वाइन हो जाइए। फेसबुक में आप CGPSC VYAPAM HUB search करें और वहाँ भी ज्वाइन हो जाइए। देखिए, आज जैसा कि मैंने कहा था कि कंटिन्यू वैकेंसी निकलने वाली है, इसी कड़ी में आज CGPSC ने फिर से एक नया वैकेंसी निकाला है, तो हम उस वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बहुत से नकारात्मक लोगों का कहना था कि वैकेंसी नहीं आएगी, परंतु मैंने 100% कहा था कि वैकेंसी आएगी और कंटिन्यू आएगी, आप लोग तैयारी करते रहिए। मैंने ये भी कहा था, पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि कौन कौन सी वैकेंसी CGPSC और CG VYAPAM में आने वाली है। उसी के साथ आज एक वैकेंसी आने वाली है और आज आज एक वैकेंसी आई है, तो हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए, मैंने आपको बताया था कि आप लोगों को वक्त नहीं मिलेगा, जैसे ही वित्त विभाग से परमिशन मिल रहा है तुरंत वैकेंसी निकल रही है। चूँकि देखिए, अभी CGPSC और CG VYAPAM दोनों का जो बोलना चाहिए ऑफिस है वो खुला हुआ है और वित्त विभाग से परमिशन कंटिन्यू मिल रही है। और ये भी मैं बताता हूँ कि मई में और भी आपको कुछ नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। तो आप अपनी तैयारी को जो है कमज़ोर मत करिए, ढीला मत करिए और किसी की बातों पर मत आइए। जो निगेटिव लोग हैं, जो नकारात्मक लोग हैं ना, उनको उनसे आप दूर हो जाइए। जो बोलेंगे कि वैकेंसी नहीं आती या जो बोलेंगे इस साल कोई पेपर नहीं होगा, मैं पहले आपको यही बता रहा हूं कि पेपर इस साल होगा और वैकेंसी इस साल आएगी। मैं आप लोगों को यही बता रहा हूं, नकारात्मक लोगों से दूर रहिए और अब अपनी तैयारी पर फोकस करिए। तो चलिए हम अब बात करते हैं कि आज कौन सी वैकेंसी आई है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है आप सभी लोगों के लिए। देखिए, अगर सबसे पहले जो वैकेंसी आती है तो आ, कई लोग इस वैकेंसी में आने के लिए बहुत सारे डाउट पूछते हैं, ऐसा वैसा। देखिए, मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग सिर्फ एक जो छत्तीसगढ़ सामान्य ज्ञान, भारत का सामान्य ज्ञान बस और गणित, ये तीनों चीज़ों पर आप फोकस हमेशा से रखिए। कोई भी एग्ज़ाम या कोई भी वैकेंसी निकलेगी तो उस तीनों में ये, उस वैकेंसी में ये आपको सिलेबस देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कौन सी वैकेंसी निकली। तो देखिए, आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। सबसे पहले जो विज्ञापन 19/5/2021 का लिखाया हुआ है, जो कि आज 13 तारीख का जो डेट है वो उसमें लिखा हुआ है। देखिए, जिसमें बताया सहायक संचालक जनसंपर्क हिंदी माध्यम जनसंपर्क विभाग के पद पर सीधी भर्ती, ऑनलाइन आवेदन की तिथि 17/5/2021 से 15/6/2021 तक है। और इसमें देखिए बताया गया है कि इतने तारीख तक आपको फॉर्म भरना है और इसमें एग्ज़ाम की डेट नहीं बताई गई। मैं आपको यही बता रहा हूँ कि देखिए, जो सी है एक कैलेंडर तैयार करेगा और जो सूत्रों के हवाले से खबर है, CGPSC एक कैलेंडर तैयार करेगा। कैलेंडर में जितने भी एग्ज़ाम अभी बचे हुए हैं उसका एक जो विद्यार्थी मांग कर रहे थे कि CGPSC कैलेंडर जारी करे जारी करे, तो वो इस बार कैलेंडर जारी करेगा और सभी एग्ज़ामों का डेट उसमें देगा। परंतु स्थिति नियंत्रण आते हुए, जैसा कि आपको मालूम है कि जो यूपीएससी का एग्ज़ाम होने वाला था जून में, वो स्थगित हो गया है और अब वो है 10 अक्टूबर को। तो देखिए, जिस प्रकार से वो 10 अक्टूबर को है तो आप उस हिसाब से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब केंद्र सरकार कोई एग्ज़ाम अक्टूबर में ले रही है तो राज्य सरकार उस परिस्थिति में, क्योंकि जो राज्य सरकारें हैं वो केंद्र का ही, वो क्या करती है, केंद्र के हिसाब से ही चलती है। तो जो भी एग्ज़ाम होगा, देखिए वहाँ पे अक्टूबर बता रहा है, लेकिन यहाँ पे केंद्र सरकार चूंकि वो पूरे राज्यों में उनका पेपर होता है, इस वजह से वो अक्टूबर में ले रहे हैं। उन केंद्र सरकार का ऐसा अनुमान है कि अक्टूबर तक स्थिति कंट्रोल में हो जाएगी। परंतु ये अगर हमारे अपने राज्य सरकार की बात करें तो राज्य सरकार में देखिए छत्तीसगढ़ में स्थिति बहुत नियंत्रण में आ गई है और जो संक्रमण है वो भी पंद्रह परसेंट से नीचे आ चुका है। इस हिसाब से अगर हम देखें तो जुलाई अगस्त तक जो संक्रमण है वो बहुत कम हो जाएगा और जो एग्ज़ाम है वो होना चालू हो जाएंगे या उनके लिए नोटिफिकेशन निकलना चालू हो जाएगा। तो आप लोग इसके लिए रेडी रहिए और इसके साथ और भी वैकेंसी आने वाली है। जैसे जैसे वित्त विभाग से परमिशन मिलेगा तुरंत जो है वैकेंसी निकलेगी। तो देखिए यहाँ पे सहायक संचालक जनसंपर्क के दो पद है और देखिए अगर हम इसके जो बोलना चाहिए वेतनमान की बात करें तो देखिए यहाँ पे छप्पन हज़ार सौ है, सौ रुपये है और स्तर जो है बारह का है। अगर हम इसके योग्यता की बात करें तो देखिए योग्यता में इसमें पत्रकारिता मांगा गया है, जो मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक तथा किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से पत्रकारिता में उपाधि, किसी समाचार पत्र संस्थान में हिंदी अंग्रेजी पत्रकारिता में तीन वर्ष का व्यवहारिक अनुभव प्राप्त अभ्यर्थी को परीक्षा साक्षात्कार में दस अतिरिक्त अंक दिए जाने की प्राथमिकता दी जाएगी और परीक्षा अवधि तीन वर्ष की रहेगी। इसके बाद इसमें देखिए और भी नोटिफिकेशन है, आपको मेरे नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसमें इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा, तो आप वहां से देख लीजिएगा। देखिए मेन इंपॉर्टेंट है कि इसका जो सिलेबस है, देखिए अगर यहाँ पे हम बात करें तो जो है डेढ़ तीन सौ नंबर, तीन सौ तीस नंबर का जो है वो टोटल इस परीक्षा होगा, जिसमें तीन सौ नंबर का आपको परीक्षा देनी होगी और तीस नंबर का साक्षात्कार होगा। इस तीन सौ नंबर में पचास प्रश्न सामान्य अध्ययन के होंगे जो भारत का होगा, छत्तीसगढ़ का सामान्य अध्ययन पचास नंबर के होंगे और योग्यता परीक्षण पचास नंबर, पचास प्रश्न होंगे। मतलब ये तीनों का पचास पचास प्रश्न होगा, जिसमें कि सौ सौ अंक है, तो तीन सौ अंक ये होगा डेढ़ सौ प्रश्न के, और जो तीस नंबर का है वो इंटरव्यू होगा। ऐसा करके तीन सौ तीस नंबर का आपका क्या होगा, इंटरव्यू होगा। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पे माइनस मार्किंग का भी दिया हुआ है और ऑप्शनल का भी दिया हुआ है, तो आप अच्छे से इसके पढ़ लीजिएगा। मेरा जो इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो मैं आपको दे दूंगा। तो यही एक बड़ा अपडेट आपको देना था कि सी CGPSC और CG VYAPAM में दोनों में वैकेंसी आ रही है। आप बिल्कुल आप निराश मत होइए और आप अपनी तैयारी जारी रखिए। तो आज का जो वीडियो इतना ही, आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।